आपका फिर से स्वागते आज मैं आपको आलू के मुमोच बनाना सिखाऊंगी तो मैंने एक बाउन लिया है इसके अंदर यह में एक कटोरी मेदा लिया है इसके अंदर दाल दूंगे मैं च मशसाना सिखाऊ करना दिल दाल में एक आजका अंदर अड़का के लिए आसको इस नहीं डाले टो तियार करेंगे, एक दम से पानी ना ढाले ठोड़ा थोड़ा दाले, तेयार करें तो अंगरा माठा लगाएंगे, तो यह आठा मारा तैयार हो चुका है मैं इसको कम से कम 20 मिनट तक धक रभ दग दें तब तक मैं इसकी टफिंग तैयार कर लेती हूं तफीन तैयार कनने के लिए मैंने तीन आलो लिये चोटे वाले इनको छिल लिया है और दोली लिया है है अब में इसको कद्डू कस कर लूँगी बेलगल बारिक वाला होना से करना एस तरह कर आम इस पाने आलो इनको कद्डू कस लिए अलू को हम इनको बहा निकाल जो बहा निकालें इस तरीके से अब बहा निकालें अब मेश आधी चमण नोग जालाए इसको मिक्स करके इसको मिक्स किलोंगे अच्छ से एक रख दुए ताँकि नमक पानी खोड़ से एक बाप से निकल लिया तो तो मैंने इसके पानी निकाल लिया है यह चोटा वाला ज्यादा तेल नहीं डाले इसको गराम होने देगे अब मैंने एक प्याज चोप कर लिया था बिल्कुल बारी तो मैं इसके अंदर डालें इसको ज्यादा नहीं पकाना है हल्का ब्राम करना है अब मैंने थोड़ा सा लेशंग और अजरप का तेस्ट बनाया तो भी इसके अंदर डालें थोड़ी थी खरीमेगी तोपी अब मैं इसके अंदर थोड़ा सा नमुग डालू इसको अच्छे से मिक्स कर ले तो इसको अच्छे से मिक्स कर ले इस तरीके से अब मैं इसके अंदर एक चम्मच सोया सोल डालू इसको अच्छे से अंदर एक चम्मच ग्रीन चिली सोल जालू तो यह देखिए यह पप चुगा है हमारी टैफिंग तयार हो चुकी है मैं गयस बंद कर दूंगी अब साथ के साथ चतनी भी तैयार कर ले ताकि मोमोज नहीं हो तो मैंने यह लाल मिर्चि ली थी इसके बीज अच्छे से निकाल लिया है क्योंकि यह बहुत ज्यादा तीक है तो मैं इसको गरम पानी में डाल दूंगी अब मैं इसके अंदर टामाटर डालूंगी तो मैंने टो टुगड़े खर लिया इस तरीके से में इंके अब महिने पका लेंगे गरम पानी में तो अब हमारे 20 मिनट पूरे हो चुके हैं तो यह आठा चेक कर लेते हैं इसको अच्छे से मिक्स कर लें ताकि और और मिक्स हो जाए कि ता सोट हो गया आठाई दो यहाँ लोगे इस त्तारीके से ताकि मोमज बढ़े चोटे नहीं बनें हमेरे हम एग डौ लोगे से स्टारिके से इस को असग्य अब तो इस तारीके से तयार कर लों मैं पट्ड़ के यह तह उबल चुके हैं तमाटर से एक हूर कपितर सब्सक्राइब मेस सब्सक्राइब कर इसके जए यह ताइसको एफ तर्वाकि या निया इस गूमा दे अ यहीं तरीकसे में सारे मॉमो के लूगी इस प्रकार में दूसरा तयार करते हैं, दो बता देता आप आप चाहों कोई सीवी डिजाइन दे सकते हैं पर मैंने गोल-गोल डिजाइन दिये इसके अंदर तो इसी टाफिंगी इसके अंदर बीच में रखेंगे इस तरीके से हम प्लेटे डाल के इसको इस तरीके से थोड़ा सा रूल कर दे ताकि खुले नहीं तो इस तरीके से मैंने सारे दो तैयार कर लूँने अब मैंने इसका पानी निकाल के इसको ठंडा कर लिया है तो यह टामाटर के जो चिलके दिख रहे हैं इसको मैं अटालूंगी इस तरीके से सारे टामाटरों के हम चिलके उतार दे ताकि चटनी हमारी बिल्कुल अच्छी पीसे अब जार में डाल लिए इनको बिना पानी डाले ही इनको पीस लूमी अच्छे से अब इतने बड़े बगुने में गरम पानी रख दिया है हम में इसके ओपर इस तरह की की चाली रख दूनी है हम में इसके ओपर मॉमज रख दूनी अब में इसको डख दूंगी इस तरीके से तो अब में इनको कम से कम 25 नट तक बाप में पकने दूंगी अब में चटनी कयार कर लेती हूं तो मैंने दो चम्मस तेल डाला था यह गरम होच चुका है अद्रक लसुन का पेस्ट हम इसके अंदर डाल देंगें अद्रक नमक दाल दिया हैं अब मैं इसके अंदर एक चम्मस सोया सोस दाल जहीं अंदर एक चम्मस विनेगर डाल जहीं अब इस चटनी को हम तब तक यह तेन नहीं छोड़े तब तक पकाएंगे तो इसे इसी तरीके पकाते रहें तो देखिए यह तेल इसमे छोड़ दिया तो मैं इसके अंदर थोड़ा सा पानी डालूँगी अब इस चट्नी को अच्छे से पकाएंगे अब इसको अच्छे से पकने के लिए हम छोड़ देंगे तो वो बीच मिल्ड पूरी हो चुकी है तो मैं इसको अचा के देख लूगी तो देखियाएं ये पक चुका ये अगर चालनी से अट रहे तो इदेवर पक चुकह हैं ये यह अच्छे से टाव है तो चट्नीय तावन्द हो चुकिई मैं गैस बंद करदूगी तो आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो लाइक शेर जरूर कीजीगा ठेंक्स माइ वाचिंग वीडियो और सब्सक्राइब माइ चैनल